गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में मैं आपको अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2021 की जो प्रश्नोत्तरी है उसका रजिस्ट्रेशन कैसे करें, यह इस वीडियो में आपको बताऊंगी। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको रजिस्ट्रेशन लिंक दिया हुआ है उस पर जाके आप क्लिक करेंगे उसको। ठीक है, जैसे मैंने किया तो इस तरह से आपको दिखाई देगा। इसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि <clears throat> क्विज 21 नवंबर से स्टार्ट होकर 8 दिसंबर तक चलेगा और इसमें टोटल, यह टोटल 18 दिन तक चलेगा, 18 डेज़ तक। इसका जो मोड है क्विज़ का ऑनलाइन रहेगा। क्वेश्चन टॉपिक इसमें गीता एंड महाभारत रहेगा, यानी गीता और महाभारत के ऊपर इसके क्वेश्चन के टॉपिक रहेंगे। ठीक है, number of questions daily 10, यानी 10 क्वेश्चन होंगे डेली, और टोटल 180 कैसे हो गए, क्योंकि 18 दिन तक चलेगा। ठीक है, लैंग्वेज होगी इंग्लिश एंड हिंदी दोनों। ठीक है, इसमें पूरा दिन रहेगा, ये टाइम पूरा दिन 24 घंटे तक अवेलेबल रहेगा, उपलब्ध रहेगा क्विज। अटेम्प्ट टाइम लिमिट, कोई टाइम लिमिट नहीं है इसमें। ठीक है, सबमिशन ऑफ आंसर, यानी आप अपने आंसर को <clears throat> मल्टीपल टाइम, ठीक है, अलग-अलग टाइम पे भी <clears throat> इसमें कर सकते हैं। लॉगिन आईडी, यूज़र आईडी, मोबाइल नंबर रहेगा आपका। जब आप लॉगिन करेंगे इसको तो इसमें मोबाइल नंबर आपको डालना पड़ेगा, वो आपका लॉगिन आईडी होगा यानी यूज़र आईडी होगी, और पासवर्ड आपका जो ओटीपी आपको मिलेगा जब आप इसको रजिस्टर करेंगे तो इसमें आपको एक ओटीपी मिलेगा, वो आपका पासवर्ड रहेगा। तो चलिए अब देखते हैं इसको हम रजिस्टर कैसे करें। चलिए, हमें क्या करना है, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करें। ठीक है, तो इस पे आप क्लिक करेंगे। इसमें वही सारी चीज़ें जो मैंने अभी आपको बताई वही सारी चीज़ें दी हुई हैं। तो सबसे पहले सिलेक्ट कैटेगरी, तो यहाँ पे आप कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि स्टूडेंट हरियाणा स्टेट ओनली, ये आपको इसमें सिलेक्ट करना है। यह क्विज आप <clears throat> अपने पेरेंट्स सभी को, उनको भी बोल सकते हैं, वो भी सबमिट कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, आप भी कर सकते हैं और आपके पेरेंट्स भी कर सकते हैं। अब इसमें क्या करना है, डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट जो भी आपकी है उसको सेलेक्ट करना है। फिर आपको ब्लॉक सेलेक्ट करना है, जो भी आपका ब्लॉक है। फिर आपको अपना स्कूल नेम, जो भी आपका स्कूल नेम है, ठीक है। अब आपको अपना नाम, मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर है, अब आपको मोटिवेटर मोबाइल नंबर भरना है। इसमें मोटिवेटर मोबाइल नंबर में आप सभी को जो मैं भर रही हूँ वही मोबाइल नंबर भरना है, जैसे nine four one six three zero five seven eight nine, ठीक है। आपको ये मोबाइल नंबर इसमें भरना है। फिर इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे रजिस्टर जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब जैसे मैंने इसको क्लिक किया तो यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन आया हुआ है, तो ऑप्शन ओटीपी एज पासवर्ड, यहाँ पे ओटीपी जो आया है उसको आपको इसमें क्या करना है, फिल करना है और फिर इस पर वेरीफाई पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। ठीक है, तो आप <clears throat> आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है। अब बच्चों देखिए, हमारा जो क्विज है उसमें रजिस्ट्रेशन तो हो चुका है, तो अब इस क्विज़ को हम कैसे करें इसको देखेंगे। तो इसमें अब हमें लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको लॉगिन करना पड़ेगा। सबसे पहले आप यहाँ पे मोबाइल नंबर भरेंगे, अपना मोबाइल नंबर, जैसे कि जो भी आपने अभी मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करते टाइम दिया था वही मोबाइल नंबर देना है। अब यहाँ पे पासवर्ड, पासवर्ड आपका आपका ओटीपी रहेगा, ठीक है। इस तरह से आप इसको अब लॉगिन करेंगे। <coughs> अभी लॉगिन हो गया है और ये हमारा क्विज स्टार्ट हो गया है, ठीक है। जैसे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, अब इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे आप ध्यान से, और जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं इस तरह से आप किसी भी क्वेश्चन, किसी भी आंसर में से चार आंसर ऑप्शन में से किसी भी ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और फिर नेक्स्ट यहाँ पे जो नेक्स्ट दिया हुआ है उस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा और इसमें <clears throat> total कितने टेन क्वेश्चन है, ठीक है। इस तरह से आप अपना क्विज कंप्लीट करेंगे, ठीक है। धन्यवाद।